हेलो फ्रेंड्स, funky gardening में आपका स्वागत है। आज मेरे पास Hamelia Plant है और ये एक एवरग्रीन श्रब है। इसका पूरा नाम हमेलिया पटेंस है और ये फ्लोरिडा का नेटिव प्लांट है। ये सेंट्रल और साउथ अमेरिका में बहुत ज़्यादा पाया जाता है। इसे वहाँ पर सबसे ज़्यादा फेंसिंग वॉल के तौर पर लगाया जाता है, क्योंकि वहाँ पर बहुत बड़े-बड़े लॉन होते हैं, तो उस हिसाब से वहाँ पर बाउंड्री करने के लिए चारों तरफ से इसकी फेंसिंग ज़्यादा लगाना पसंद की जाती है। और क्योंकि इसकी हाइट काफ़ी अच्छी जाती है और अगर हम कंटेनर में लगाते हैं तो इसकी हाइट दो से तीन फीट जाती है और अगर हम ज़मीन में लगाते हैं तो इसकी कुछ वैरायटी ऐसी होती है जिसकी हाइट कम से कम दस से पंद्रह फीट तक भी जाती है और इसकी जो विड्थ है, जो चौड़ाई है, वो कम से कम छः से आठ फीट। क्योंकि ये एक इजी टू ग्रो और एक इजी टू केयर प्लांट है, इसलिए इसे वहाँ पर सबसे ज़्यादा लगाना पसंद किया जाता है। जब इसमें फ्लावरिंग होती है तो ये प्लांट और भी ज़्यादा खूबसूरत लगता है और इसकी फ्लावरिंग के रेड कलर के कारण वो फेंसिंग वॉल और भी ज़्यादा उभर कर आती है और ज़्यादा खूबसूरत लगती है। इसकी देखभाल बहुत ही आसान है। जब हम इसमें वाटरिंग करते हैं तो इसको ओवर वाटरिंग से बचाना होता है और इसकी soil में हल्का हल्का मॉइस्चर बना के रखना होता है। इसे लगाने के लिए जब soil तैयार करें तो soil भुरभुरी होनी चाहिए, वेल ड्रेन soil होनी चाहिए, जिससे कि जब वाटरिंग करते हैं तो एक्स्ट्रा वाटर इजीली ड्रेन हो जाए और मिट्टी में पानी ठहरे नहीं। साथ ही कंटेनर में एक होल भी रखें जिससे कि एक्स्ट्रा वाटरिंग होने पर पानी इजीली ड्रेन हो जाए। ये एक ऐसा प्लांट है जिसको ज़्यादा fertilizer की ज़रूरत नहीं होती। इसमें fertilizer तभी डालें जब इसमें ब्लूमिंग सीज़न चलता है। इसका ब्लूमिंग सीज़न स्प्रिंग से लेकर सितंबर तक रहता है, तो इसमें fertilizer तभी डालें। इसमें डेढ़ से दो महीने के अंतराल पर आप एक से दो बार fertilizer डाल सकते हैं और ये अच्छे से चलेगा। ये डायरेक्ट सनलाइट में चलने वाला प्लांट है और ये एक ऐसा प्लांट है जो पैंतीस से चालीस डिग्री के टेम्परेचर में भी आसानी से ग्रोथ ले सकता है। इसका एक नाम Firebush Plant भी है और फायर बुश इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये पैंतीस से चालीस डिग्री के टेम्परेचर में आसानी से चलता है और इसमें फ्लावरिंग भी खूब बढ़िया होती है। जितना ज़्यादा टेम्परेचर होता है इसमें फ्लावरिंग भी उतनी ही ज़्यादा होती है और तब ये अपने फ्लावरिंग के रेड कलर के कारण और भी ज़्यादा खूबसूरत लगता है। इसकी कई वैरायटी आती है जिसमें इसकी हाइट काफ़ी अच्छी भी जाती है और दो वैरायटी ऐसी होती हैं जिसमें इसकी हाइट काफ़ी छोटी रहती है और उन वैरायटी को कहते हैं कॉम्पैक्टा और ड्वार्फ। ये दो वैरायटी ऐसी हैं जिनमें इसकी हाइट बहुत छोटी रहती है।
इसलिए इस प्लांट को Hedge Plant के तौर पर लगाना बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है और फेंसिंग वॉल के तौर पर बटरफ्लाई गार्डन में ज़्यादा लगाया जाता है और फ्लावर प्लांट के तौर पर खूब लगाया जाता है इसको, और बर्ड गार्डन में लगाया जाता है और साथ ही इसको कंटेनर में भी आसानी से लगाया जा सकता है। इसमें बीच-बीच में स्पाइडर माइट जो इंसेक्ट होता है वो अटैक करता रहता है, जिसे हम किसी भी हल्के से पेस्टिसाइड का छिड़काव करके कंट्रोल कर सकते हैं और वो प्रॉब्लम दूर हो जाती है। इसको प्रूनिंग की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि इसके जो फ्लावर्स हैं सूखने के बाद इसमें प्रूनिंग का काम करते रहते हैं। जब इसके फ्लावर्स सूखते हैं तो वहीं से नई-नई पत्तियां बनती रहती हैं और उनमें नई-नई फ्लावरिंग भी होती रहती है। इसको कटिंग से लगाया जा सकता है और साथ ही बीज से भी लगाया जा सकता है। कुछ वैरायटी ऐसी होती हैं जिसमें बीज बनता है, तो इसको कटिंग और बीज से आसानी से लगाया जा सकता है, क्योंकि इसमें फ्लावरिंग लगातार होती रहती है और बहुत ज़्यादा होती है। तो अपनी फ्लावरिंग के रेड कलर के कारण ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है, जिससे इसको घरों में Ornamental Plant के तौर पर भी खूब लगाया जाता है। तो अगर आपके पास स्पेस है या लॉन है तो आप चाहे तो इसे Hedge Plant के तौर पर लगाएं या फिर फेंसिंग वॉल प्लांट के तौर पर, और चाहे तो इसे अपने घर में आप डेकोरेटिव प्लांट के तौर पर लगाएं। ये हर तरह से खूबसूरत लगता है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Till then bye bye.